सर जौन मालकम साथे श्री हरी नी मुलाकात गंबीर मातगी मापन श्री हरी राजकोट मां सर जौन मालकम साहिब ने मलवा माटे उद्सुक थया तेनी पूरुव भुमी का केंक आवी शे श्री हरी आशाडी समवत अधार सोब्यासी मां सयाजी राव बिजाना भाव भर्या नी मंत्रन थी जेरे वडोद्रा पदार्या त्यारे द्वेशी दिवान विठल राव देवा जिये श्री हरी ने पकड़वानी खूप कोशिश करी हाती ते फतेह गंजमा रहता अंग्रेज रेसिडेंट जेम्स विलियम्स ने पर मलेव तेनी पासे जुठ्धु बुलता तेने कहिँ गायक वाडे पूता ना राज्यनी लगाम स्वामी नारायनने सौपी दिधी शे तिथी स्वामी नारायनने पकड़ीने केत करी दो मिस्टर विलियम्स कई विचारे ते पहलांज धोल अने वाजावा गया तेने नोकर ने आमाटे तपास करवा मोकले हो त्यां आज नारुपंत नाना अने गायकवाडना सेना ध्यक्ष बापु सहेब गार्दी घुडे सवार थेईने सामा मलया। आ बन्ने ने जोई दिवान विठल राव त्यां थी पाचला बाढ़ने थी छू मंतर थेई गयो। नारुपंत नाना अने गार्दी ये मिश्टर विलियंस ने श्री हरी नो संदेश आपएों अने कहुँ शाहेब श्री हरी अहीं चार दिवस रोकाया हता परंतु आपने मली शक्या नो टा आज़े तेवो वरताल पधारी रहा शे तेमनी विदाय मां आ यात्रा काडी शें श्रीहरी ये कहुँँछे के साहेब ने कहे जो अमारा माटे आ राज्य तोशूं पन अनन्त कूटी ब्रह्मांडो ना राज्य पन त्रोण समान छे नरक तुल्य शे अमारू प्रागट्य राज्य करवा थयू नथी परन्तु अनेक जीवो ना रदय सिहासन उपर अमारू राज्य स्थापित करवा माटे थयू शे अमें वडोद्रानू राज्य लेवाना छीए तिवा खोटा समाचार तमने कोई ये आप्या होए तो भर्माशो नहीं अने समझी लेजो कि एवा समाचार आपनार मुर्ख अने पागल छे अने साहेब श्री हरिये एक बिजीपन वात विशेश पने आपने कैवडावी छे हवे तमें पुत्रनों शोक करशो नहीं ते पाचो थुडा समय मा आवी जशे मिस्टर विल्यम्स नारदय मा पोताना पुत्र विशे नो तिवर आघात लागयो हतो पुत्र जौन अंग्रेज सेनामा एक टुकडिनो सर्दार हतो जने अयोध्याना नवाबे कैद करेव हतो अंग्रेज लश्करे पोताना गुम थैला सर्दारनी तपास लोई पाणी एक करीने करी हती वली साथे साथे मिस्टर विल्यम्स पोतेज लकनो गया हता परन्तु पोताना पुत्र विशे कोई जानकारी मली नौती आ घटनाने 30 महिना विती गया हता श्री हरिये आजे एका एक तेनी वेदनानो उपचार करी दिदो ते पुत्रनी प्रतिक्षा करवा लाग्या श्री हरिये अयोध्याना नवाबने दर्शन्दईने जौनने मुक्त करवा मजबूर करया अने एकज अठवाडियम म मुक्ली आपफ़ा कई दिदूं एज प्रमाने श्री हरिये जौनने पन दर्शन्दईने कहुं सवारे कैदमा थी मुक्ती मल शे तमने नवाब वडोद्रा पोँचाडी देशे ए प्रमाने जौन मुक्त थायो तेने वडोद्रा आवी ने माता पिताने श्री हरीना अईश्वर्यनी आबधी वातो कई संबलावी त्यार्थी मिस्टर विलियम्स श्री हरीना प्रश्वर्यन सक अने गुणानू रागी बनी गया हता तेमने एपन खबर हती कि दिवान विठल रावनी दानत खोरी छे तेमनू दिवान पदू आजकी लेवा मिस्टर विलियम्स से सयाजी रावने सला आपी हती अने थूडात समय मां तेने पदब्रश्ट करयो हतो आ एज विलियम्स हता जमने रेजिनाल्ड बीशप हैबर ने भगवान स्वामी नारायन ने मलवा प्रेणा आपी हती मिस्टर जेम्स विलियम्स ज्याँपन जता त्यां स्वामी नारायन ना आश्रीतोंने अवश्य मलता कारण के तेमनी द्रढ मान्यता हती के जे काम राजदंड नथी करी शक्यो ते समात सुधारानु काम स्वामी नारायने पोताना निस्वार्थ प्रेम्थी करिऊंशे असंखे लोको प्रामानिक अनि परिश्रम शिल्व यवसायों मा प्रवरुत थेई गया शे जेओ पहला चोरी लुटफाट करवामा राचता काईदा कानुनने चावी ने गली जता ते लोको आजे भक्त बनी गया शे सदाचार ना मार्गे श्रीहरी ए तेमने अग्रेसर करी दिधाहता सौराष्ट्र ना पुलिटिकल एजेंट मिस्टर टी एन ब्लेन ने पन आज विश्वास अतो मुंबई ना गवर्नर सर जौन मालकमे गुजरात सौराष्ट्र नी शांती स्थापना विशे स्वामी नारायन नुँ नाम वारम वार सांबलिवतु ते ओज यारे राजकूट आव्या त्यारे मिस्टर जैम्स विलियम्स, मिस्टर ब्लेन अने गवर्नर ना रहस्य मंत्री मिस्टर थौमस विलियमसन वगेरिना मोढ़े पन स्वामी नारायन नी प्रशुन सा सांबली आथी गवर्नर ना रदैमा श्री हरी ने मलवानी तिवर इच्छा प्रगट थेई तेमने पूताना मंत्री ने कहूँ स्वामी नारायन ने एक पत्र लखीने मोगलो मिस्टर ब्लैन ने लख्यूं गडपूर्मा विराजमान सकल उपमा योग्य श्री स्वामी नारायन स्वामी सहजानन जी राजकोट थी लिखितन पुलिटिकल एजन्ट ब्लैन ना सहसनेह प्रणाम विशेश वीननती एछे कि मुंबई ना गवर्नर आ प्रांत मा खास पधार आशे अने आपने मलवा मांगे शे राजकोट मा आपने मलवा नी तेमने इच्छा शे साहेबनो आदेश शे तेथी आपत्र लख्यो शे आप कुरूपा करीने जल्दी राजकोट पधार जो आम पत्र मा सर जौन मालकमे श्री हरी प्रत्य दर्शना भिलाशा प्रगट करी हती श्री हरी नी काया कुरुष थेगे हती शैया छोडवानू नाम लेता नोता ते समय राजकोट थी माता दिन नामनो घुडे स्वार पत्र लईने आवेओ आ पत्र आशाडी समवत 806 महा वद बारस इस्वीशन 832 फेबरुआरी नो लखेलो हतो श्री हरी ये प्रत्युत्तर लखावेओ कि हवे स्वास्थ्य अनुकूल नथी इटले आराम करी रहोशू प्रत्युत्तर राजकोट मोकलेओ सर जौन मालकमे वाँचियो तेमने श्री हरीने मलीने जवू हतू इटले तेव अधीरा थेई गया सौराष्ट्रना इलाकाओना कामपन पताववाना हता तेथी बलेन द्वारा बीजो पत्र लखावेओ तेमने खुब प्रार्त्ना करी आ पत्र पीर भाई नामना दूद साथे मोकलेओ ते पत्र महावद चौदशनो अतो गढ़ड़ा मा सद्गुरुओ अने सोयम श्री हरीए आ पत्र माँचियो अने जवाब मा लखाविऊं के हमना त्यां आवी शकाय इवी कोई शक्यता न थी आ बीजो पत्र पन नकारात्मकोई मालकम खुब निराश्थ है तेमने राजकिये कामो पतावीने जल्दी मूंबई पहुचवानी उतावड हती इतले त्यां कचिरी मा कारकुनी नोकरी करी रहेला छोटम लाले तेमने कहुँ साहेब राजकुट मा स्वामी नारायन ना भक्त भीम भाई शे जो तेओ पत्र लख्षे तो स्वामी नारायन अवश्याव शे साहेब ये कहुँ तो भीम भाई ने कहो पत्र लखे छोटम लाले भीम भक्त ने कहुँ साहेबने भगवान स्वामी नारायन ने मलवानी तीवर उतकंठाशे तो तमें फरी पत्र लखी खेपियो मूकली आपो आ साम्बली भीम भक्त तरतज घेर गया अने महराज पर तेमने पत्र लख्यो स्वस्ती श्री गड़ूम महाशुब स्थाने परम गुरू परमात्मा अनेक जन उद्धारवाने तत पर दिन बंधु दया सिंधु भक्त वचल स्वामी श्री जी महराज श्री सहजानन जी चरनात श्री राजकोट थी लिखितन दासानो दाज भक्त भीम ना सास्टांग डंडवत अंगिकार कर जो बिजू लखवा करन एछे जे अमो सरकारनी कचारी मा बैठा आता तारे श्री छोटम लाले कईूं के जो तमारे स्वामी नारायनने तेड़ाववा होय तो सरकारनो अस्वार गयो छे तोई पन तमे काशिद मुको आहियां श्याबने मल्यानी उमेज छे अने देशकार पन रूडो जणाय शे पछे तो श्रीची माहराजनी नजर्मा आवे तेम खरूं समवत 846 ना फागन सूद बीजने दिवसे पत्र लख्यो श्री हरी ए अंतर्यामी पने जानी ने मुकतानंद स्वामी वगेरे संतों ने कहिऊं के साहेबना बै पत्र तो आवी गया हवे त्रीजो पत्रपन आवी रहो शे एटले घुडे सवार द्वारा तेनों जवाब लखी ने मुकलो के अमे राजकुट आवी रहा शिये श्री हरी ने विननती करतां संतों ए कहिऊं महराज आवी हालतमा निकलवूं ते बिलकुल योग्य नथी तमे हजू खाटला उपर थी तो उभा थई शक्ता नथी श्री हरी सूता हता परन्तु आ वाग के सांबली ने एक जटका थी बैठा थई गया तेमने रोग ने जाने के त्याज कईक राखी दिधो तेओ जल्दी उभा थया अने बोलया तैयारियो करो आपने निकलवूं शे श्री हरी ये इतली बधी जल्दी थी तैयारियो करावी के कोई कई कई शक्यू नहीं श्री हरी पोते वस्त्रबदलवा लागया जाने के नकमापन रोग न थी इवूं स्वरुप प्रगट करियूं ब्रह्मचारी ने थाल तैयार करवानी सुचना आपी दिधी थाल आवेयो श्री हरी ये भर पेटे भूजन लिदूं रोग क्या चालयो गयो कहीं खबर न पड़ी थोड़ा दिवस पहला गायकवाडना सुबा मीर साहे बे म्यानो इतले के मानसो उपाड़ी ने चाले तेवी बंद पालखी आपी गया हता तेमा बैसी श्री हरी फागन सूद बीजने दिवसे राजकुट जवा निकलया घणा दिवसो पछी श्री हरी ने आरीते खुश मिजाज मजोता बधाना रदय खिली उठया ए दिवसे दादा खाचरे बधाने साकर वेंची क्षत्रिय भक्तो घोडे स्वार थेई ने श्री हरी नी साथेज निकलया महराज गडपूर्थी राजकोट जई रया शे आवा समाचार विजली वेगे बधेज पहुची गया रस्तामा आवता गाम सिवाए आजुबाजुना गामोना हरी भक्तो केडी रस्ते कि बलत गाडियों साथेज उम्टी पड़या हता बधाने दर्शन देता श्री हरी आगलवदी रया हता खंबाला गामना ओघड खाचरना दर्बार मा बपूर्णु भोजन लिधू रात नो मुकाम वांकिया गामना धनी मोका खाचरना भवनमा राख्यो बिजे दिवसे वहली सवारे निकलया त्यारे बे संतो रस्ता ममलया तेमने दंडवत प्रणाम करीने कुशल पुछियों अने भीम भाई द्वारा आपेलो पत्र श्री हरीने हाथ मा आपयो श्री हरीना अंतर्यामी पड़ानो सवने अनुभव थयो पत्रमा साहे बे खुब विनाय पुर्वक वचनो लखावे आता श्री हरी ए कहूं साहे बे रदैनो भाव लख्यो छे आ मनुष्य जन्म कैम सफल थाए तेवी तेनी भावना छे भगवान अने भगवानना साधू एवा भाव विना मलता नथी बिजी रात उम्राली मा वितावी त्या राजो डूंगर वगेरे श्री हरी ना आश्रीतो रहता हाता तेमनी भगती स्विकारी त्या रात्रेज खोखर गामना हरी भगतो श्री हरी ना दर्शन माटे आवे हाता श्री हरी ने मली सववे प्रार्तना करी प्रभु आपनो रोग अमने आपी दो आप निरामाई रहो श्री हरी कहे अमारे रोग छेज नहीं तो शुमा पिये अनियाली आटकोट सरधार थैने राजकोटनी सिम्मा श्री हरी पोँची गया ते वकते एक घोडे सवार ने आगल दोड़ावयो श्री हरी ना समाचार मालकम साहिब ने मलया ते ओ आनन्दित थे गया श्री हरी ने सन्मानवा तेमने तैयारियो करी राजकोटना मुख्य मार्ग पर अंग्रेच सेना तैयार करी दिदी बेंड वाजा अने परम परागत निशान डंका वागवा लागया रस्ता उपर रोश्नी जड़हल वालागी बंदु को फोड़ी आकाश मा तिवर नाथ थयो श्री हरी ने निरकवा आखु नगर उम्टियों आजु बाजुना गाम ना भाविक भगतो उम्टि पड़या लांबी सन्मान यात्रा निकली आकाश गुलाल्थी भराई गयूं शर्णाई ना सुरो रिलाया संतो ना किर्तन गान्थ है स्वामी नारायन धुन गुंजी उठी स्वारी विर्मी श्री हरी नो प्रवेश उत्तर दरवा जाथी करावायो अई मोटो निवास श्री हरी माटे तैयार करावायो हतो आ बंगलो फक्त मालकम साहेबना खास अंगत महमान माटेज आरक्षित हतो भूजन माटे शुंशुंजुए तेपन साहेबे पूछाविली दुआतूं श्री हरी ये कहवडावियूं अमारा राजकोटना हरी भक्तो तरफ थी बधोज प्रबंध थाई गयो शे बीजे दिवसे मुलाकात गोठवाई साहेबनी इच्छाहती कि श्री हरी ने एकांत माज मलूँँछे इटले वदू हरी भक्तोंने साथे न लाववा तेमने कई होतूं नक्की करेला समय श्री हरी कोठी कमपाउंड ना बंगला माँ साहेबने मलवा पधार्या सर जोन मालकम, मिस्टर थौमस, मिस्टर ब्लेन अने अन्य छ अधिकारियोंने साथे लाई मालकम साहेब श्री हरी ने प्रतिक्षा करता उपाहता साहेबे श्री हरी पधार्या त्यारे तेमना चरणोंमा हाथ लंबावीने चरण स्पर्ष कर्यो श्री हरी नो जमनो हात पोताना हात मालईने आगल चालया बन्ने परस पर कुशल पुछियू श्री हरी नो शरीर कुरूश हतूं परंतु मुखार विंद पर अनुखु तेज हतूं श्री हरी ने हाथी दातनी खुर्षी पर बिराजमान करया वरिष्ट संतों अने दादा खाचर वगेरे भगतों माटे श्री हरी नी पाचलना भागमा खुर्षियों राकियाती सव शान्ति थी बैठा सन्मुख खुर्षी पर बैसी गवर्नरे मस्तक नमावियूं ने कहूं नारायन स्वामी आपने अमें खुब कश्ट आपियूं क्षमा कर जो अमें आपनी कुशलता इच्छिये शिये श्री हरी कहे आपना त्रण पत्रों मलया आपनो प्रेम जोई अमें बीमारीनों त्याग करी दिधो अने आववा निकली गया अमने कोई मुश्केली पड़ी न थी सर जौन मालकम में स्वामी नारायन धर्मना सिद्धान तोने जानवानी रुची प्रगट करी श्री हरी ए संक्षेप मां तेनी जानकारी आपी श्री हरीनी गुजराती मधूरवानी गवर्नरना रदय मां बैसी गई गवर्नरे पूछिऊं अमारा राज्य मां आपने अत्वा आपना अनुयाई वर्गने कोई थकी कष्ट तो पहुँचतू न थीने श्री हरी ए कहुँ कष्ट किवुँ आपना अधिकारी अमारा भक्तोनू सर्व प्रकारे रक्षन करे शे गवर्नरे कहुँ स्वामी नारायन जी जिया राज्यना कानून निश्पल गया छे त्या आपनी धार्मीक ताये बधाना रदय पल्तावी नाख्या छे ती आपनी चमतकारिक प्रतिभा छे श्री हरीये मंद मंद हस्ता कहुँ तेने ज धर्म कहँआए के जे सदाचरण निती नियम ना तांतना थी एक बिजाने साचा मार्ग मा जोड़ी राखे जे जीव भगवान ना मार्ग पर चाले छे ती राज्य द्वारा बनाविला कानून नो क्यारे उलंगन करता न थी कारण के भगवान ना कानूनों पन सरवजन हिताइ निर्मान थहेला हुई छे गवर्नरे कहिँँँ इवं कोई पुस्तक छे के जे मा आपना आवा कानून लख्या हुए श्री हरी ये शुक मुनि द्वारा लखावी ने तैयार करे लू शिक्षा पत्रे नो पुस्तक मंगाविँँ अने गवर्नरने भेट करिऊं। आहस्त लिखी धर्म कानुन गरंत ने गवर्नरे आँखे लगावेओ अने माथे चड़ावेओ। ते ओ खुब राजी थाया। उपन पूजन करिऊं। बदाने हार पहरावया। आम एक कल्लाक सुधी श्री हरी साथे सर जौन मालकम साहे बेप परामर्श करेयो। पछी श्री हरी ये कहुँ। हवे अमने विदाय आपो। फरी गवर्नर अने बधा अधिकारियों ये श्री हरी ना चर्णों मा वंदन करया गवर्नरे कहुँ। स्वामी नारायन जी आप थोड़ा दिवस अहीं रोकाई जाओ। आपने जे जो ये ते कहिजो। आपना कोई द्वेशी होई, वेरी होई, विग्न करता होई, तेनी अमने जानकारी आप जो। अमे तेने सिधा करी शूँ। आ सांबली श्री हरी हस्वा लागया, अने कहुँ, अमारे कोई शत्रूज न थी, अमारा कारे मा कोई विग्न करनारूं छेज नहीं, बधा अमारा स्नेही होशे, अने अमे कोई वस्तूनी इच्छापन राकता न थी, गवर्नरने श्री हरी नी निस्प्रुहिता रदय मा ब आखो घुडा आपया बराबर छे, श्री हरी ये साहेबनी भावना थी प्रसन्न थेईने कहुँ, तमें अमारी पासे कहिंक मागो, त्यारे मालकम कहे, हे स्वामी नारायन, अमारू अने अमारा शत्रू अनू भलू कर जो, गवर्नरनी आवी भावना जोई, श्री हरी आमी अपाई हती, श्री हरी जानता हता के सर जौन मालकम में क्यारे दारू पिधो न थी, अने हिंदु धर्माचार्यों प्रत्ये तेमनो आदर अने अभिवादन वखनाता हता, इटलेश तेमने श्री हरी पासे जे माग्यू, ते खरे खर खुब उची थातू, तेमना क्यारे पन खराब इच्यू नोतू, पोताना कुलाचार संस्कारों ने जीवन पर्यंत तेमने जालवे हता, सर्व करता परमात्मा ए आम मनुष्य जन माप्यो शे, तेथी ते परमात्मा प्रत्ये सदाय कृतग्न बनीने रया हता, तेमनी आवी रदैनी पवित्रता ए श्री 22883 इतिहासमा अमर थे गई